जैसे हमारा अपमान हुआ कहीं भी, किसी भी सभा में, सच्ची आपसे कहते हैं, थोड़ी देर के लिए अज्ञान के कारण हमें दुख होगा कि ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन ये शब्द याद कर लो आप, परिणाम में देखना उस अपमान से वो बात बनी जो बड़ी बड़ी साधना से नहीं बनती। देख लेना, आप देख लेना, ये अनुभव की बात कह रहा हूं। मेरे प्रीतम के द्वारा रचित अपमान से वो पद मिलेगा, वो स्थिति मिलेगी, वो सद्गुण आने वाला है, उस ऊंचाई पर आपको चढ़ाया जा रहा है जो आप किसी भी साधना से नहीं चढ़ सकते थे, नहीं चढ़ सकते थे। बहुत साधन, बहुत सब करने पर भी ये प्रभाव बना रहता है। हमारी बड़ाई हो, हमारी मान्यता, हमारा आग्रह बना रहता है, हमारा सम्मान किसको लेके बना रहता है, हमारा किसको लेके बना है, हमारे प्रभु या हमारे देह प्रभु, किसको लेके है, मान्यता किसको लेके है। हम ज्ञानी बनते हैं, विद्वान बनते हैं, दूसरों को समझाते हैं, पर कहीं ना कहीं हमारी समझ में खुद कमी है। अगर हम मान को लेकर हर्षित होते हैं, अपमान को लेकर दुखी होते हैं, लाभ को लेकर सुखद भावना होती है, हानि को लेकर दुखद भावना होती है, ये किसको लेके हो रही है? प्रभु को लेके या देह को लेके, संसार को लेके या जगदीश को लेके? देखो, उपासक हो, सत्संग है, उसको अच्छे से समझो। अब ये कमजोरी कौन दूर करे? कहने को तो हम संत उपासक भगवत मार्ग के पथिक, लेकिन अंदर जो हमारे कमजोरी है, जो अंदर हमारे दंभ है, इसको कौन हटाए? आश्रयदाता तो ही हटाएगा। तो रोते रहो, मचाते रहो हल्ला, प्रभु को ऐसा नहीं करना चाहिए, गुरु जी को ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा तुम्हारे कहने से होगा? उन्होंने बांह पकड़ ली तो कच्चा नहीं छोड़ेंगे तुम्हें। इसलिए प्रभु के ही ये रचित विधान, भाई जी महाराज करें, प्रभु ने जानबूझ के रचना की। आप देख लेना, एक सप्ताह अगर बड़े मस्ती से चलेगा ना, तो अगला सोमवार आएगा ऐसा जिसमें जिसमें ऐसी वो रचना रचते हैं, छेड़ो छेड़ो, ये तो चुप निकला जा रहा है, छेड़ो। अब अगर उस समय चुप निकल गए तो फिर आगे और बड़ा छेड़ो और छेड़ो। जैसे होता ना कि आप कितना सह गए, बोले इतना, बोले और पावर बढ़ाओ, पावर बढ़ाओ।
पूरा पावर लगा के देख लिया और कोई परेशानी नहीं, तब प्रभु आओ, तुम्हारा स्वागत है। बिल्कुल पक्का समझना। और निराश इसलिए मत होना कि ऐसे पकड़ में पहुँच चुके हो कि अब छुड़ा के भाग नहीं सकते। होता है ना, नहीं करवाना ऑपरेशन, जा रहे हैं तो डॉक्टर कहेगा देख लो आप, ऐसे डॉक्टर नहीं, तुम जहाँ जाओगे वही गिरा के ऑपरेशन करेंगे। <laughs> कोई रास्ता ही नहीं बचा। बचा है कौन सा, किधर भाग के जाएँ? जहाँ भाग के जाओगे वहीं मान अपमान निंदा स्तुति, इसमें समान बना के रखेंगे। जाओ, उपासना बदल दो, देश बदल दो, भेष बदल दो, लेकिन वो नहीं बदले ना। वो तो तुम्हें बदल के ही छोड़ेंगे, तुम्हें ठीक करके ही छोड़ेंगे। फंस गए, फंस गए अब नहीं। हाँ, हम हरि में फंस गए, हरि हम में फंस गए, वो भी नहीं छूट सकते। पक्का समझो, बहुत बढ़िया फंसाव फंस गया है। जय श्री भट्ट प्रेम रस बंधन, क्यों छूटे दृढ़ फंद। अब तो फंस गए, हरि भी फंस गए, उनको सुधारना ही पड़ेगा। चाहे जैसे हम उनके दास हैं तो सारा जगत अब कहेगा, नहीं कहेगा। और कहीं ना कहीं हम भी हृदय से मानते हैं कि प्रभु के दास हैं, कहीं ना कहीं प्रभु भी मानते हैं कि मेरा दास है, मानते हैं, मानते हैं, वो मानते हैं, पक्का मानते हैं। अब ये जो कच्चाई रह गई वो हमारे गुरुदेव ठीक करेंगे, हरि ठीक करेंगे, प्रभु ठीक करेंगे। अगर आप सत्संग के द्वारा सुलझ जाएँगे तो आप हर समय हर स्थिति में आनंदित रहेंगे। और यही हमारे प्रभु की चाल है कि वो आपको हर समय इतना आनंदित रखना चाहते हैं कि कोई भी द्वंद्व आपका स्पर्श न कर सके।